दोस्तों, शॉपिंग करना किसको पसंद नहीं है। आज की डेट में लगभग सभी लोग शॉपिंग करना चाहते हैं और सभी लोगों को शॉपिंग करने का शौक़ है। लेकिन दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनको महंगे महंगे product लेने का शौक़ है। दोस्तों, क्या कभी आपने ये सोचा है कि आप जिस भी product को बाय कर रहे हो, परचेस कर रहे हो, चाहे वो online कर रहे हो चाहे वो ऑफलाइन कर रहे हो, क्या आपने कभी सोचा कि आप जिस भी product को बाय कर रहे हो क्या वो एक्चुअल में original product है? दोस्तों, ये भी हो सकता है कि आप जिस भी product को बाय कर चुके हो वो product घटिया क्वालिटी का नकली हो। तो दोस्तों, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे नकली और असली सामान को पहचान सकते हो बहुत ही सीधा और सरल तरीके से। सो प्लीज़ फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त Raj Rautel और आप देख रहे हो Technical Wajood. दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल और यूज़फुल वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना समय बर्बाद किए। दोस्तों, मार्केट में आपको ऐसे बहुत सारे product मिल जाएंगे जो original product के क्लोन होते हैं, जिनको शॉपिंग मॉल वाले आसानी से सेल करके बिजनेस करते हैं और हम सभी लोगों को चूना लगाते हैं। दोस्तों, किसी भी सामान को पहचानने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन मैं आपको बहुत ही सीधा और सरल तरीका बताने वाला हूँ। दोस्तों, किसी भी असली और नकली सामान को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है उसकी कीमत। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी सामान को लेने जा रहे हो और उसकी कीमत आपको बहुत ही कम लगे तो समझ जाइए कि उस सामान में कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों एक्चुअल में क्या होता है कि जो original product होते हैं उनकी जो प्राइस होती है वो नॉर्मल से कहीं ज़्यादा होती है। तो आप समझ सकते हो कि असली और नकली सामान की प्राइस में कितना अंतर हो सकता है। तो दोस्तों, आप असली और नकली सामान की पहचान बड़ी आसानी से कर सकते हो उसके प्राइस को देखकर। दोस्तों, किसी भी नकली और असली सामान को पहचानने का सेकंड तरीका है बैड पैकिंग। दोस्तों, आप लोगों ने भी बहुत गौर किया होगा कि जब भी आप online सामान मंगवाते हो या फिर ऑफलाइन किसी स्टोर से परचेस करते हो तो उसकी पैकिंग आपको बहुत ही फ्रेश मिलती है। दोस्तों, किसी भी असली और नकली सामान को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है उसकी पैकिंग को देखिए। दोस्तों, जो original product होते हैं, ओरिजिनल सामान होते हैं, उनकी जो पैकिंग होती है बहुत ही फ्रेश होती है और साफ़ सुथरी होती है। आपको किसी भी तरह का डैमेज दिखाई नहीं देता। लेकिन दोस्तों, अगर वही product आपको डैमेज कंडीशन में मिले, उसकी पैकिंग डैमेज हो, ख़राब हो, तो समझ जाइए कि वह product ओरिजिनल नहीं है। तो दोस्तों, आप किसी भी product के पैकिंग को देखकर उसके नकली और असली होने का पहचान बड़ी आसानी से कर सकते हो। दोस्तों, थर्ड तरीका है फेक वेबसाइट। दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो online shopping के चक्कर में किसी भी वेबसाइट में जाकर किसी भी product को बाय कर लेते हैं। दोस्तों, बहुत सारे वेबसाइट फेक होते हैं और उनके product भी फेक होते हैं। इसलिए दोस्तों, किसी भी वेबसाइट में जाने से पहले उससे अच्छे से देख लें, समझ लें। दोस्तों, किसी वेबसाइट को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है उस वेबसाइट का यू आर एल। दोस्तों, आप वेबसाइट के यू आर एल से जान सकते हैं कि वह वेबसाइट सिक्योर है कि नहीं, आप इसमें शॉपिंग कर सकते हो या नहीं। दोस्तों, अगर किसी वेबसाइट का U R L H double T P है तो वह वेबसाइट बिल्कुल भी सिक्योर नहीं है। दोस्तों, अगर किसी भी ई कॉमर्स कंपनी का वेबसाइट अगर H double T P S है तो वह वेबसाइट सिक्योर होगा। दोस्तों, सिक्योर वेबसाइट में आपको लॉक वाला आइकन देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप ऐसे किसी वेबसाइट से शॉपिंग मत कीजिए जो सिक्योर ना हो।
दोस्तों ई कॉमर्स वेबसाइट जैसे कि amazone हो गया, flipkart हो गया, आप इन सब से शॉपिंग कर सकते हो। ये वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा सिक्योर होते हैं। तो दोस्तों आप इस तरीके से किसी भी फेक वेबसाइट को पहचान सकते हो। दोस्तों किसी भी असली और नकली सामान को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका होता है उस product का लोगो और स्टिकर। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही कॉमन तरीका है, आप किसी भी असली और नकली product को पहचान सकते हो उसके लोगो को देखकर। दोस्तों जो original product के लोगो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम दिखते हैं और होते हैं। वहीं अगर नकली सामान की बात की जाए तो उसके स्टिकर और लोगो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होते हैं। आप उसे हाथ से रगड़ कर देख सकते हैं। जो नकली सामान होते हैं उनके लोगो बहुत ही जल्दी मिट जाते हैं हाथ से रगड़ने से। तो दोस्तों आप किसी भी product के लोगो और स्टिकर को देखकर उसके असली और नकली होने का पहचान कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा तरीका है किसी भी product को पहचानने का। तो दोस्तों आप इस तरीके से किसी भी सामान को पहचान सकते हैं उसके लोगो को देखकर। दोस्तों किसी भी सामान को पहचानने का जो अगला तरीका है उसका नाम है कॉन्टैक्ट डिटेल। जी हाँ दोस्तों, आप किसी भी original product के पैकेजिंग में देख सकते हो, उसमें सभी इन्फॉर्मेशन फिल किए होते हैं, उसमें कॉन्टैक्ट डिटेल भी दिए होते हैं। दोस्तों आपने शायद गौर किया होगा कि आप जिस भी product को बाय करते हो तो उसके पैकेजिंग में कॉन्टैक्ट डिटेल ज़रूर देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों आप इस तरीके से किसी भी product के कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन को देखकर पहचान सकते हो कि वह product ओरिजिनल है या फिर नकली है। दोस्तों नकली product के पैकिंग में कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। अगर आप original product की बात करें तो original product में आपको कॉन्टैक्ट डिटेल देखने को मिल जाती हैं। उसमें आपको जीमेल नंबर, बारकोड ये सभी इन्फॉर्मेशन उस पैकेजिंग में देखने को मिल जाती है, जबकि नकली product में आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता। तो दोस्तों आप इस तरीके से किसी भी असली और नकली सामान को बड़ी आसानी से पहचान सकते हो उसके कॉन्टैक्ट डिटेल को देखकर। तो दोस्तों ये थे पांच तरीके जिससे आप आसानी से पहचान सकते हो किसी भी असली और नकली सामान को। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे होता है समाप्त। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।